नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर महाराष्ट्र की राजनीति से जुड़ी हुई आपको बता रहे हैं, जहां Uddhav Thackeray को झटके पे झटके लग रहे हैं। पहला झटका Uddhav Thackeray को आज Supreme Court से लगा। दरअसल उद्धव गुट ने Supreme Court में याचिका दाखिल की थी Election Commission के फैसले के खिलाफ, पर Supreme Court ने तत्काल सुनवाई से इनकार कर दिया। तो वहीं दूसरा झटका एक और शिंदे गुट ने दे दिया। दरअसल विधानसभा के अंदर मौजूद शिवसेना के पार्टी दफ्तर में Eknath Shinde ने कब्जा कर लिया है। तो वहीं तीसरा झटका एक और Eknath Shinde ने यह दे दिया कि शिवसेना भवन में अपना दावा ठोक दिया है। तो एक के बाद एक झटके Uddhav Thackeray को लग रहे हैं। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. इतने झटके Uddhav Thackeray बर्दाश्त कर पाएंगे क्या?
देखिए, ये तो अमित शाह ने बाकायदा तय कर दिया कि दूध का दूध पानी का पानी किया जाएगा, जो धोखेबाज है उसको माफ नहीं किया जाएगा, और उसी का ये फल है। Uddhav Thackeray और अमित शाह की लड़ाई में Uddhav Thackeray चारों खाने चित हो गए, उनके हाथ से सत्ता गई, एमएलएस गए, एमपीज गए, पार्टी गई, सिंबल गया, पार्टी का दफ्तर गया, अभी और भी बहुत कुछ जाने वाला है।
वेबसाइट डिलीट हो गई, फेसबुक भी डिलीट हो गया, Twitter से ब्लूटिक भी चला गया,
बहुत सारी चीजें, सब कुछ जाएगा। ये तो आप राजनीति के क्षेत्र में हैं, आपने चीजों को पर्सनल कर दिया, आपने अमित शाह के ऊपर पर्सनल अटैक करना शुरू कर दिया। आप इस तरह की भाषा आप करेंगे और जो सब कुछ हो भी गया फिर भी वो कहते हैं ना कि रस्सी जल गई पर बल नहीं गया। अभी भी वो अमित शाह को मोगैम्बो बता रहे हैं। भाई अब क्या, अब हुआ क्या है अब समझिए। सबसे बड़ा झटका अगर माना जाए तो वो Supreme Court से लगा। Supreme Court में ये भागे भागे गए, उन्होंने कहा कि देखिए ये तो बहुत सारी चीजें जो हैं अभी तय होनी बाकी थी Supreme Court में। Election Commission ने क्यों ये फैसला कर लिया? Election Commission के फैसले को इलीगल नहीं हो सकता, it is not possible. Election commission के इस तरह के फैसले को Supreme Court नहीं उल्टा सकती अनटिल अनलेस ये प्राइमा फेसी ये नजर आता कि Election Commission ने एक ऐसा फैसला ले लिया कि जिसमें एमएलएज ज्यादा संख्या में उद्धव के साथ हों, एमपीज ज्यादा संख्या में उद्धव के साथ हों। तो उन्होंने कहा ठीक है भाई आपने दे दिया, ऑलरेडी वही सुनवाई चली रही है, उसमें भी इसको हम जोड़ देंगे। ये चाह रहे थे कि इमीडिएट रोक लगाई जाए। और ये आप ये समझिए, ये सब कुछ जब हुआ ये भागे भागे गए शरद पवार के पास। शरद पवार तो एक्सपीरियंस व्यक्ति है हिंदुस्तान की राजनीति में, अगर आप ये कहिए कि उम्र के लिहाज से तो सबसे सीनियर मोस्ट और एक्सपीरियंस के हिसाब से भी सबसे सीनियर मोस्ट लीडर हैं। उनके पास वो गए मदद के लिए, उन्होंने क्या कहा कि संतोष कर लो, हो गया। भाई मैच हार गए तो हार गए, अब मैच हारने के बाद अंपायर के ऊपर सवाल खड़ा करना, तो पिच के ऊपर सवाल खड़ा करना, तो पब्लिक के ऊपर सवाल खड़ा करना, ये बेकार की बात, ये बहानेबाजी। तो अब सबसे बड़ा झटका वो इसलिए लगा क्योंकि इस सुनवाई को टालते ही Supreme Court ने एक तरह से अपनी मंशा जाहिर कर दी कि चलो भाई तुम्हारे में दम नहीं है, अब कह रहे हो तो हम सुन लेंगे, क्योंकि ये मसला कहीं और सुना नहीं जाएगा, क्योंकि ये मसला एक संवैधानिक संस्था को लेकर के है। तो ये एक बहुत बड़ा झटका,
मतलब Supreme Court से तत्काल कोई राहत नहीं मिलेगी,
तत्काल भी नहीं मिलेगी और दीर्घकालिक भी नहीं मिलेगी, कुछ नहीं होने वाला है वहां पे। और इसलिए धराधर कार्रवाई शुरू हो गई, जो आपने सारी चीजें बताई कि वेबसाइट और ये होता।
लेकिन संजय राउत का बड़ा बयान सामने आया। संजय राउत कह रहे हैं कि पूरी इस जो भी ये हुआ है वो पूरी सौदेबाजी की गई है, 2000 करोड़ रुपए में सौदा किया है।
देखिए वो आज तक कोई बात सच कहे उन्होंने, आज तक किसी चीज का वो प्रूफ दे सके है ना।
नहीं।
अब इसका जवाब जो है वो जिस तरह की भाषा से आशीष शेलार ने दिया वो थोड़ी अभद्र जरूर है, लेकिन अब क्या किया जाए, इस तरह के व्यक्ति को तो वैसा ही जवाब मिलता है, क्योंकि जो जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल करता है, आशीष शेलार का वीडियो अगर आप देख लीजिए तो आप, भाई ये कौन है? मैं आपको बता रहा हूं कि दूसरा जो अभी आगे आने वाले समय में जो होगा, तो चूंकि Supreme Court से राहत नहीं मिली, मौका मिल गया शिंदे गुट को, तो शिंदे गुट ने सीधे सीधे उस दफ्तर के ऊपर ही कब्जा कर लिया जो दफ्तर विधानसभा के अंदर शिवसेना के लिए है। अब वहां पे तो तस्वीरें आ गई। दूसरी चीज जो सबसे अहम जो कल होगी या शाम तक में कुछ ऐसा हो जाए कि अब तो पार्टी इनके पास, स्पीकर भी इनके पास, सिंबल भी इनके पास, नाम भी इनके पास, तो विप किसका चलेगा? तो विप भी शिंदे गुट का चलेगा। तो मीटिंग बुलाई जाएगी शिंदे के द्वारा, विप जारी किया जाएगा कि तमाम एमएलए और एमएलसी वो उसमें शामिल होंगे। तो Uddhav Thackeray और आदित्य ठाकरे को शिंदे के बुलाए हुए मीटिंग में आना पड़ेगा, और अगर वो नहीं आएंगे तो उनके ऊपर कार्रवाई करने की तैयारी शिंदे गुट का। आप देखिए कि आप आपका सब कुछ लुट भी गया और इज्जत भी गई। जिस चीज से आप बचने की कोशिश कर रहे थे, तो ये अगला मूव होने वाला है। लेकिन आपने अपने इंट्रोडक्शन में एक बड़ा सवाल किया कि सेना भवन किसका होगा। दो चीजें हैं, मैं आपको बता रहा हूं, बड़ा इंटरेस्टिंग है।
सेना भवन जो अभी है, जो शिवसेना का, वो दरअसल शिवसेना पार्टी के नहीं है। ये लोग कह रहे हैं कि भाई वो हमारे मंदिर के जैसा है, वही पार्टी का हेडक्वार्टर रहा है, लेकिन आप किसी बिल्डिंग को पार्टी का हेडक्वार्टर बना लें, आप उसको कुछ और कर ले।
लेकिन Eknath Shinde ने दावा ठोक दिया है।
अब दावा ठोकने, मैं उसकी सच्चाई बता देता हूं कि भाई क्या ये दावा ठोका है तो ठीक है, आप कहेंगे कि भाई हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, हमारे लिए बड़ा आ, वहीं से सब कुछ अब तक हुआ है। इसको टेक्निकल पॉइंट को समझना जरूरी है। अगर ये सेना भवन शिवसेना पार्टी की मिल्कियत होती, मतलब ये बिल्डिंग, ये जमीन पार्टी के नाम पे होती, तब तो दावा ठोकने की जरूरत ही नहीं, तो रात में ही घुस गए होते ये लोग। दिक्कत क्या है कि ये जो सेना भवन पार्टी रजिस्टर होने के आठ दस साल पहले ही इसे खरीदा गया था और इसे एक ट्रस्ट से खरीदा गया, तो पार्टी वहां पे किराएदार है, मालिक नहीं है। इमोशनल वैल्यू बहुत है, लेकिन वो जो है वो शिवसेना का वो नहीं हो सकता, क्योंकि वो दरअसल एक ट्रस्ट की जमीन है। ट्रस्ट की जमीन पे आपने शिवसेना का पूरा काम किया तो वो एक मसला है, ये Uddhav Thackeray के पास ही रहेगा। इसलिए Uddhav Thackeray आज गए वहां पे अपनी ये दर्ज कराने के लिए कि भाई ये हमारा है। हमारा इसलिए है क्योंकि ये जो है वो वाकई शिवसेना पार्टी का नहीं है। शिवसेना क्या क्या है, यह बड़ा इंटरेस्टिंग बात मैं बोलने जा रहा हूं। मुझे कुछ लोगों ने, बड़े सीनियर जर्नलिस्टों ने बताया कि ये जो हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे, उन्होंने जो अपनी वसीयत जो लिख करके गए हैं, उस वसीयत के मुताबिक जो मातोश्री, जो जहां Uddhav Thackeray रहते, जो उनका घर है, उसका ग्राउंड फ्लोर वो शिवसेना का है, ये ट्रस्ट का नहीं है, ये शिवसेना का है। और ऊपर का जो फर्स्ट फ्लोर है वहां शायद उद्धव रहते हैं और ऊपर और जो है वो परिवार के लोग रहते हैं। तो अगर टेक्निकली देखा जाए तो सेना भवन तो शिंदे के पास नहीं आएगा, लेकिन अगर मातोश्री में घुस गए तो Uddhav Thackeray उनको निकाल भी नहीं पाएंगे, क्योंकि सरकार भी अभी उन्हीं की है, सब कुछ उनका है। तो ये एक बड़ा पेंच फंसा हुआ है, बार्गेनिंग पॉइंट भी बन सकता है, लेकिन ये तब होता है जब आप राजनीति में कुछ मर्यादा रखते हैं। फैसला election comission का है, फैसला Supreme Court, कल Supreme Court ने अगर मान लीजिए कह दिया कि भाई नहीं, आपकी, आपके बातों में दम नहीं है। और बात में दम है कहाँ? दिक्कत क्या है, आपके पास विधायक नहीं है, आपके पास सांसद नहीं है, और आप क्लेम कर रहे हैं कि भाई हम ही सब बस इसलिए कि हम बेटे हैं उनके। तो प्रधानमंत्री मोदी तो हैं, लड़ाई लड़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि भाई हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी को अगर सबसे ज्यादा किसी से खतरा है तो वो परिवारवाद से है, कि पार्टी जो है वो चलाए खानदान के हिसाब से चले। तो वैसा तो होगा नहीं कि मुलायम सिंह का बेटा ही अध्यक्ष बनेगा, कोई कार्यकर्ता नहीं बन सकता, कोई कार्यकर्ता मुख्यमंत्री नहीं बन सकता, वो ठाकरे परिवार का ही कोई होगा, ये तो नहीं चलेगा। और इस वजह से ही इस देश का विनाश हुआ है, क्योंकि आपने पॉलिटिकल कल्चर जो है वो बपौती वाली बना दी है। तो ये तीन चार चीजें हैं जो आगे प्ले आउट होंगी, लेकिन ये तब कॉम्प्रोमाइज या कुछ आप कह सकते हैं सहानुभूति की बात होती जब आप अपनी भाषा कम से कम आप ठीक रखते। आपका तेवर अभी भी वैसे ही है, election comission खा गया पैसा तो ये हो गया तो वो हो गया, इतनी की डील हो गई। भाई कल Supreme Court से फैसला आएगा तो कहिएगा कि भाई Supreme Court भी बिक गई, वहां पे जो है पचास हजार करोड़ का डील हो गया। यही सब बेहूदी बातों के चक्कर में ही तो ये पार्टी टूटी है। अब ये जब तक ये इंट्रोस्पेक्ट नहीं करेंगे, जब तक ये सेल्फ रियलाइजेशन नहीं होगा कि हमने कहाँ कहाँ हमसे चूक हुई, कहाँ कहाँ गलती हुई, तब तक जो है ये ऐसा ही चलता रहेगा। शिंदे जीत गए, Uddhav Thackeray हार गए।
जी, धन्यवाद अपडेट के लिए। तो महाराष्ट्र की राजनीति से Uddhav Thackeray का अस्तित्व बिल्कुल खत्म हो चुका है। ना पार्टी बची, सांसद भी गए, विधायक भी गए और पार्टी का नाम और सिंबल भी Uddhav Thackeray के नाम से हाथ से चला गया। उसी के बाद विधानसभा के दफ्तर में मौजूद शिवसेना का जो दफ्तर था वो भी अब Eknath Shinde ने कब्जा कर लिया है। तो एक के बाद एक Uddhav Thackeray को बड़े झटके लग रहे हैं। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.